अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो ये है गोल्ड का चार्ट। कल गोल्ड तकरीबन आप ये देखोगे तो 2380 से तकरीबन 2430, 2429, 2430 तक चला गया। एक अच्छी रिकवरी गोल्ड में देखने को मिली। एक रिकवरी देखने से पहले जो है गोल्ड ने एक थोड़े से 2402 के आसपास के लोज बनाए। यहीं पे हमारा बाई था 2412 के आसपास, 2408 के आसपास हमारा स्टॉप लॉस लग गया था, एक स्टॉप लॉस लगा। फिर वापस से हमने बाइंग किया 2413 के आसपास, 2412 पे हमने एग्जिट कर लिया था। फिर वापस से हमने 2412 पे बाई किया, जो 2426 का हमारा टारगेट था। गोल्ड ने तकरीबन 2425 तक के लोज हाइज बनाए। ये वाला तीसरे सिग्नल में ऑलमोस्ट एक डॉलर से हमारा टारगेट रह गया था। फिर उसके बाद हम कॉस्ट पे एग्जिट कर लिए थे हमने। <laughs> फिर चौथी हमने बाइंग करी चौदह चौबीस सौ बारह तेरह के आसपास, फिर हमने उसको चौबीस सौ अट्ठारह पचास के आसपास बुक किया। तो मोरलेस हमारा टारगेट 27 का था, बट ओवरनाइट लेके नहीं जाना था, इसलिए हमने कल मोरलेस अगर आप देखोगे तो नियरली कॉस्ट पे एग्जिट कर लिया। का, काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि इंडिया में सिग्नल्स क्यों नहीं देते हो, इंडिया के में सिग्नल्स क्यों नहीं देते हो। इंडिया में एक सिग्नल्स देने की बात, सिग्नल्स देने का एक रीज़न ये भी है नहीं देने का कि जैसे कि कल हमारे 4 सिग्नल्स आए, 4 में से एक कॉस्ट पे निकल गया, 2 में लॉस हुआ और एक में प्रॉफिट हुआ। इनफैक्ट जो हमारा एक का जो प्रॉफिट है 6 से साढ़े छः डॉलर का, वो 2 के लॉस से बड़ा है। बट इंडिया के, के जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं वो थोड़े ऑब्सेस्ड होते हैं एक्यूरेसी से। अब इसकी एक्यूरेसी देखोगे आप तो सिर्फ 33% है। कल की सिग्नल्स की बात कर रहा हूँ मैं, कल जो 4 सिग्नल्स आए थे। वैसे मैं हमारी वेबसाइट पे लिखा है 4 से 8 सिग्नल्स मंथली आते हैं, बट कल के दिन ही कल 4 सिग्नल्स आ गए। तो मैं ये कह रहा था कि थोड़े से जो हमारे सब्सक्राइबर्स होते हैं वो थोड़े से एक्यूरेट एक्यूरेसी से थोड़े से ऑब्सेस्ड होते हैं कि एक्यूरेट है इसका मतलब तभी प्रॉफिट आता है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे कि कल का मैंने आपको एग्जांपल दिया, 4 प्लस 1 पाँच डॉलर का हमको 2 सिग्नल में लॉस हुआ, छः डॉलर का हमने प्रॉफिट बुक किया, वो भी तब कि हमारा टारगेट नहीं आया था, कि we did not want to hold for overnight, otherwise हमारा टारगेट दो चौबीस सौ सत्ताईस का था। थोड़ा सा पहले अगर मूवमेंट शुरू हो जाता तो हमारा टारगेट भी आ जाता। तो एक सबसे बड़ा रीज़, एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है कि हमारे इंडिया के जो लोग हैं थोड़े से ऑब्सेस्ड हैं एक्यूरेसी से। एक्यूरेसी डज नॉट मीन के प्रॉफिट होता है। अब किसी का दस डॉलर का स्टॉप लॉस है और पाँच डॉलर का टारगेट है, तो उसके सेवेंटी फाइव परसेंट भी अगर एक्यूरेसी है तो you will just end up at cost. तो यही मैं एक काफ़ी लोग लाइव स्ट्रीमिंग में भी सवाल पूछ रहे थे कब चालू करोगे, क्यों चालू नहीं कर रहे। तो एक रीज़न ये भी है ना चालू करने का कि थोड़े से एक्यूरेसी ऑब्सेस्ड हैं। एक्यूरेसी ऑब्सेशन जो है वो बहुत बिगिनर्स का होता है कि एक्यूरेट हैं सिग्नल्स तो ही आएगा। थोड़ा सा अगर आप रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखोगे तो मेन जो होता है वो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है। एनीवेज आते हैं, सपोर्ट है हमारा गोल्ड का चौबीस सौ दस डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का चौबीस सौ पैंतीस का। ट्रेंड पॉजिटिव है। वैसे सिग्नल के साथ साथ मैंने अपने कल सब्सक्राइबर्स को भी बता दिया था पॉजिटिव जोन में है। Market Commentary वाले, Market Commentary में थोड़ा सा लेट पता चला था उनको क्योंकि चौबीस सौ अट्ठारह I think तब तक आ गया था, तब तक ऑलमोस्ट हम प्रॉफिट बुक करने ही वाले थे। अब आते हैं Silver पे। यह है Silver, कल Silver भी बाइंग थी हमारी। Silver में हमारा सत्ताईस सौ छियासठ का टारगेट था, सत्ताईस सौ छब्बीस पे हमारी बाइंग शुरू हो गई थी। इंटरेस्टिंगली हमारा छियासठ का टारगेट जो था वो ये इस कैंडल से मिस हो गया, तो हमने अगेन जैसे कि गोल्ड में किया, ओवरनाइट होल्ड नहीं किया because कल अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम से ही इतनी ज़्यादा मूवमेंट मार्केट में आ गई कि थोड़ा सा इतना छोटे डाटा की इतनी ज़्यादा मूवमेंट एक्सपेक्ट नहीं करी थी मैंने। फिर भी उसने अगर आप देखोगे तो गोल्ड तो ठीक, बट ये dollar index ने जिस तरीके से हाइस बनाए थे यहाँ से ज़बरदस्त एक सौ तीन से लेके एक सौ तीन से, ये है वो कैंडल, एक सौ तीन से लेके एक सौ तीन पचास तक दो घंटे में ही ऊपर चला गया था। तो जिस तरीके से dollar index कल बिहेव कर रहा था उसकी वजह से मैंने सब्सक्राइबर्स को होल्ड नहीं करवाई, otherwise there was no reason to not to hold. Anyways silver पे आ जाते हैं। Silver का सपोर्ट है सत्ताईस सौ तीस का, रेजिस्टेंस है आज का अट्ठाईस डॉलर का। ट्रेंड पॉजिटिव है इसका, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब क्रूड ऑयल की तरफ, चल रहा है छिहत्तर डॉलर के आसपास। कल भी पॉजिटिव जोन में था, आज भी पॉजिटिव जोन में है। आज का सपोर्ट है चौहत्तर डॉलर नब्बे सेंट का, रेजिस्टेंस है आज का उन्यासी डॉलर, माफ़ कीजिएगा <laughs> सतहत्तर डॉलर अस्सी सेंट का। ट्रेंड पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं यूरो की तरफ। यूरो में ज़बरदस्त क्रैक आ गया था अब just because data was a little bit positive, but इतना पॉजिटिव नहीं था कि जिस तरीके से कल dollar index ने बिहेव किया। बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्शन dollar index ने किया और उसका खामियाजा हमारे फॉरेक्स के सिग्नल्स को भु-, भुगतना पड़ा। आज का सपोर्ट है आठ सौ अस्सी का, रेजिस्टेंस है आज का 960 का। ट्रेंड इसका फिलहाल वीक है thanks to dollar index, तो रखिएगा ख्याल। ब्रिटिश पाउंड पे आते हैं, सत्ताईस सौ अट्ठावन के आसपास चल रहा है, पॉजिटिव जोन में है ये। सत्ताईस सौ तीस इसका रेजिस्टेंस ब्रीच हो चुका है। आज का सपोर्ट है सत्ताईस सौ दस का, रेजिस्टेंस है आज का अट्ठाईस सौ पाँच का। ट्रेंड पॉजिटिव है इसका क्योंकि रेजिस्टेंस इसका कल नहीं तो आज शायद ब्रीच हुआ है, बट अब पॉजिटिव जोन में है ये। चलते हैं क्रिप्टोज की तरफ। सबसे पहले देखेंगे बिटकॉइन। सत्तावन हज़ार पाँच सौ का कल मैंने आपको रेजिस्टेंस दिया था, तो भाई साहब ये हुआ रेजिस्टेंस क्रॉस सत्तावन हज़ार पाँच सौ के बाद बासठ हज़ार सात सौ, यानी पाँच हज़ार डॉलर का गेन्स ऑलरेडी आ चुकी हैं। दस परसेंट गेन्स आप कहोगे इसको तो इट झूठ नहीं होगा। आज का सपोर्ट है भाई साहब बहुत नीचे, सत्तावन हज़ार पाँच सौ का ही सपोर्ट है आज, रेजिस्टेंस है आज का। ट्रेंड पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। वैसे paid signals की जानकारी, Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है। पच्चीस सौ साठ का इसका रेजिस्टेंस था, ओके, रेजिस्टेंस हुआ यहाँ पे क्रॉस, उसके बाद तकरीबन सत्ताईस सौ चौबीस, डेढ़ सौ डॉलर के आसपास की गेन्स इसमें भी आ चुकी हैं। आज का सपोर्ट है चौबीस सौ नब्बे का, रेजिस्टेंस है आज का सत्ताईस सौ अस्सी का। ट्रेंड पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। paid signals की जानकारी की सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।